बड़ी खबर आ रही है, क्योंकि देखिए आज Sonia Gandhi को ED के सामने पेश होना है, लगातार दूसरा दिन है और ऐसे उनकी तीसरी बार वो ED के सामने उनकी पेशी है। कल 6 घंटे उनसे पूछताछ हुई, लेकिन इस बीच मुंबई से जो तस्वीरें अब निकलकर सामने आनी शुरू हो गई, दरअसल ये ट्रेन जिसको रोका है congress के कार्यकर्ताओं ने, विरोध वो जता रहे हैं। लेकिन अब पहले जिस तरीके से खुल के कहा जा रहा था कि Sonia Gandhi, Rahul Gandhi से जो ED की पूछताछ हो रही है वो गलत है, उसको लेकर विरोध हो रहा है, लेकिन अब इसमें प्लस कर दी गई है चीजें, एड ऑन कर दी गई है चीजें और congress के कार्यकर्ता इसमें महंगाई और बेरोजगारी का मुद्दा लेकर भी बैठे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। यहाँ ट्रेन रोकी है congress के कार्यकर्ताओं ने मुंबई में, ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। तो congress कार्यकर्ताओं की भी देश में अलग अलग जगहों पर ऐसी तैयारी थी कार्यकर्ताओं की कि वहां जाकर प्रदर्शन करेंगे। तो तस्वीरें अब मुंबई से आनी शुरू भी हो गई हैं। थोड़ी देर में जब Sonia Gandhi को ED के सामने पेश होना है तो दिल्ली से भी कुछ वैसी तस्वीरें निकलकर सामने आने लगेंगी। कल भी हमने देखा Rahul Gandhi भी धरने पर बैठे, जिसके बाद उनको हिरासत में लिया गया। लेकिन फिलहाल ये तस्वीर आप मुंबई से देख रहे हैं। आज भी सवाल पूछे जाएंगे Sonia Gandhi से और congress ने भी अपनी तैयारी कर ली है। थोड़ी देर पहले अशोक गहलोत की तरफ से बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई, जिसमें कहा गया कि कोई ऐसा मामला बनता नहीं है, लेकिन केवल एक दबाव बनाने की कोशिश, विपक्ष को परेशान करने की कोशिश यहां पर हो रही है। नेशनल हेराल्ड से जुड़ा ये पूरा मामला, साथ ही साथ आज बवाल की आशंका दिख रही है, क्योंकि ये तस्वीरें आज नहीं आ रही हैं। Rahul Gandhi को जब ED के सामने बुलाया गया था तब भी हमने देखा कि कार्यकर्ता सड़कों पर गिरफ्तारी देने के लिए पहुंच रहे थे। फिर Sonia Gandhi से जब पूछताछ शुरू हुई तब भी ऐसी तस्वीर आई, और आज जब उनसे तीसरे दौर की पूछताछ होनी है तो भी कार्यकर्ता सड़कों पर है। राहुल के घर के बाहर अमित भारद्वाज हमारे साथ हमारे सहयोगी मौजूद हैं और साथ ही साथ congress मुख्यालय से सुप्रिया हमारे साथ हमारे सहयोगी मौजूद हैं। सबसे पहले जरा सुप्रिया जल्दी से बता दीजिए congress दफ्तर में किस तरीके की तैयारियां चल रही हैं, क्योंकि यहां तो तस्वीरें आनी भी शुरू हो गई मुंबई से, जहां कार्यकर्ता सड़कों पर विरोध जता रहे हैं, वहां पर क्या तैयारी?
अर्पिता, यहाँ पर भी सुबह से जो है गहमा गहमी चल रही है। सबसे पहले Parliament के अंदर से खबर आ रही है कि लीडर जितने भी विपक्ष के नेता हैं उन सबकी एक बैठक हुई है जिसमें उन्होंने डिसाइड किया है कि वो लोग प्रोटेस्ट करेंगे संसद के अंदर भी और बाहर भी। ना सिर्फ जो congress के अध्यक्ष हैं Sonia Gandhi जी से पूछताछ हो रही है ED के द्वारा उस मुद्दे पर, बल्कि जो कल एमपी सस्पेंड हुए राज्यसभा में और उससे पहले लोकसभा के अंदर। मैं आपको जल्दी से दृश्य दिखाना चाहती हूँ। ये 10 जनपद है जहाँ इस समय खड़े हैं और आप देख सकते हैं कि एक तरफ की जो सड़क है उस पर आवाजाही रोक दी गई है और वहां पर जो है Priyanka Gandhi ऑलरेडी पहुंच चुकी है, Rahul Gandhi जो है वो थोड़ी देर में पहुंचेंगे। दूसरी ओर आप दृश्य देखिए अकबर रोड का है जिसको पूरा कॉर्डन ऑफ कर दिया गया, वहां बैरिकेडिंग हो गई है, 5 लेयर बैरिकेडिंग है जिसमें किसी को भी जो है congress मुख्यालय जाने नहीं दिया जा रहा। वहां पर भी एक बड़ी बैठक जो है लगभग 10:30 बजे के बाद होगी, जहां पे सारे तमाम जितने पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, AICC के सेक्रेटरीज हैं, जनरल सेक्रेटरी इंचार्ज हैं, यहां तक कि G23 के मेंबर्स हैं। आज हमने देखा गुलाम नबी आजाद और उनके साथ साथ आनंद शर्मा जो है वो लोग प्रेजेंट थे।
राजस्थान के मुख्यमंत्री जो है अशोक गहलोत वो भी जो है इस समय मौजूद है एआईसीसी मुख्यालय के अंदर और बैठकें चल रही है। और उसके बाद जो है कहा यह जा रहा है कि लगभग 11 बजे के करीब यहाँ से जो है 10 जनपद से अपने घर से congress के अध्यक्ष Sonia Gandhi जो है वो निकलेंगी और उसके बाद उनके साथ उनके बेटे Rahul Gandhi और Priyanka Gandhi होंगी और वो ED ऑफिस जाएंगे। और उसके बाद जो है congress पार्टी सड़क से लेकर संसद तक जो है वो प्रदर्शन करने जा रही है।
ठीक है,
कहीं कहीं जगह पे प्रदर्शन जो स्टेट यूनिट से शुरू हो चुका है, लेकिन संसद के अंदर जो है गांधी प्रतिमा के पास प्रदर्शन होगा और उसके बाद वहीं से प्रोटेस्ट मार्च जैसे कल हमने देखी थी निकलेगी राष्ट्रपति भवन जाने के लिए।
ठीक है,
जी।
ठीक है सुप्रिया, रहिए जरा आप साथ। अमित भी हमारे साथ है। अमित देखिए, कल हमने देखा Rahul Gandhi और Priyanka Gandhi दोनों अपनी मां के साथ गए वहां ED दफ्तर में, वहां पर फिर Rahul Gandhi वापस आ गए। आज की क्या तैयारी है? Rahul Gandhi अभी अपने आवास पे हैं या Sonia Gandhi के घर पहुंच चुके हैं, क्या जानकारी?
अर्पिता, इस वक्त देखिए पीछे तस्वीरें, Rahul Gandhi का आवास और बाहर सिक्योरिटी के लोग खड़े हैं, यानी कि चहल पहल शुरू हो गई है। कल भी हमने देखा था 10:30 बजे के बाद Rahul Gandhi का जो कैवलकेड है वो यहां से निकला था और सीधे 10 जनपद तक गया था और 10 जनपद से Rahul Gandhi, Sonia Gandhi और Priyanka Gandhi वाड्रा वो गए सीधे ED के दफ्तर और फिर वहां से Rahul Gandhi संसद तक पहुंचे, जहां पे पूरा हंगामा हमने देखा था विजय चौक पे किस तरह से हंगामा हुआ। congress के जितने भी सांसद हैं वो Rahul Gandhi के साथ खड़े थे और एक शो ऑफ स्ट्रेंथ किया जा रहा था congress के द्वारा, जिसमें न केवल ये कहा गया कि Sonia Gandhi के खिलाफ जो पूछताछ हो रही है ED द्वारा उसके विरोध में प्रदर्शन है, बल्कि साथ साथ Rahul Gandhi खुद कैमरे पे बोलते हुए सुनाई दे रहे थे कि क्योंकि वो congress पार्टी की तरफ से बेरोजगारी के मुद्दे पे, महंगाई के मुद्दे पे, प्राइस राइज के मुद्दे पे आवाज उठा रहे हैं, इसलिए सरकार की तरफ से उनको रोकने की कोशिश की जा रही है। तो साफ तौर पे मैसेजिंग का भी जो पूरा टेक्निक है congress ने उसको भी बदला और आज अभी संभव है कि अब से कुछ देर में Rahul Gandhi के आवास के बाहर की तस्वीरें बिल्कुल बदल जाएंगी। अचानक से कैवलकेड की गाड़ियां खड़ी होती हैं इन ग्रीन बैरिकेड्स के सामने और उसके बाद Rahul Gandhi यहां से निकलते हैं और सीधे संभावना यही है कि Rahul Gandhi जब अपने घर से निकलेंगे तो सीधे 10 जनपद पहुंचेंगे, जहां पे वो अपनी बहन और मां के साथ ED दफ्तर के लिए रवाना होंगे और Sonia Gandhi उसके बाद तीसरे राउंड ऑफ क्वेश्चनिंग के लिए ED दफ्तर में ज्वाइन करेंगी। तो साफ तौर पे स्ट्रैटेजी कमोवेश कल वाली ही रहने वाली है।
ठीक है, रोक रही हूँ जरा congress मुख्यालय का रुख कर लेते हैं। मौसमी वहां पर है, मौसमी वहां से क्या तस्वीरें आ रही हैं, क्योंकि भीड़ जुटनी तो दिख रही है वहां पर।
तो यहाँ पे आप देखिए अर्पिता कि किस तरह से भीड़ लगातार बढ़ती चली जा रही है। यहाँ पे जो सेवा दल के कार्यकर्ता हैं वो तो बैठे हुए हैं और बाकी कार्यकर्ता भी यहाँ पे आ गए हैं। जगह जगह क्योंकि नाकेबंदी है और लगातार पुलिस का पहरा काफी कड़क है, इसके चलते कई कार्यकर्ता जो है वो यहाँ नहीं पहुंच पा रहे हैं। तमाम लोगों को हिरासत, शमा मोहम्मद आ गई है, उनको भी हिरासत में लिया गया था। शमा, अभी कितने कार्यकर्ता और आने हैं? कल के मुकाबले आज भीड़ नजर कम आ रही है।
मैं बता रही हूँ, जब मैं अभी आ रही थी वहाँ गेट पे मुझे भी रोका, मुझे कहा आप नहीं जा सकती, वहाँ एक लिस्ट है, वो लिस्ट में मैंने बोला मैं शमा मोहम्मद हूँ, राष्ट्रीय प्रवक्ता हूँ, मैं ऐसे अंदर कितने जो हमारे जो नॉर्मल कार्यकर्ता को मना कर रहा है ना, वहाँ जो बंद किया है, वहाँ अकबर रोड के दोनों तरफ से बंद के कैसे कार्यकर्ता अंदर आ सकते हैं, आप बताओ मुझे। और मेरा सवाल नहीं,
आज का जोश थोड़ा कम है क्योंकि कल यहाँ पे गाना और लगातार नारेबाजी भी हो रही थी। मनीष, आप दिखाइए जो तस्वीरें हैं, तो ये क्या स्थिति बताती है?
मैं बता रही हूँ अभी नहीं, अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है अंदर, सबका गुलाम नबी जी है, जयराम रमेश जी है, अशोक गहलोत जी है, उसके वजह से सब लोग वहाँ हैं।
हाँ
और मेरा सवाल आज क्या है
ठीक है,
हाँ, क्या सवाल है?
कि क्यों हम अमन से क्यों नहीं प्रदर्शन कर सकते हो, हमें हम क्यों नहीं प्रदर्शन?
ठीक है मौसमी, बिल्कुल आप नजर बनाए रखिए। देखिए congress के कार्यकर्ता मुख्यालय पहुंच रहे हैं, उनका अपना प्रदर्शन का कार्यक्रम है, लेकिन इस बीच Sonia Gandhi भी थोड़ी देर में अपने घर से निकलने वाली हैं। आज तीसरे दौर की उनसे पूछताछ होगी।